मित्रों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में Jivitputrika Vrat कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है, अष्टमी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदू धर्म में Jivitputrika Vrat का विशेष महत्व है। यह व्रत हर वर्ष आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। इस पर्व को जितिया, जीवित्पुत्रिका, जिउतिया व्रत के नाम से जाना जाता है। इस व्रत को माताएं पुत्र प्राप्ति, संतान की दीर्घायु होने और उनके सुख समृद्धि में वृद्धि के लिए करती हैं। इस दिन व्रत रखने वाली सभी माताएं निर्जला व्रत रखकर व्रत का अनुष्ठान करती हैं। यह व्रत महिलाओं के लिए बहुत ही कठिन व्रत माना जाता है, क्योंकि इस व्रत को माताएं दिन रात निर्जल रहकर करती हैं और इस व्रत का पारण अगले दिन यानी नवमी तिथि को करती हैं। इस व्रत में छठ पर्व की तरह ही नहाय खाय की परंपरा होती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। जितिया व्रत के पहले दिन महिलाएं सूर्योदय से पहले जाकर स्नान करके पूजा करती हैं और फिर एक बार भोजन ग्रहण करती हैं और उसके बाद पूरा दिन निर्जला व्रत रहती हैं। इसके बाद दूसरे दिन सुबह सवेरे स्नान करने के बाद पूजा पाठ करती हैं और फिर पूरा दिन निर्जला व्रत रहती हैं और पूजा स्थल पर कुशा से निर्मित भगवान सूर्य नारायण और जीमूतवाहन की प्रतिमा को स्नान कराकर स्थापित करती हैं। फिर प्रतिमा के समक्ष धूप दीप जलाकर नैवेद्य, पुष्प, रोली, फल आदि अर्पित करके आरती करती हैं। इसके बाद मिठाई का भोग लगाएं। फिर पूजा के बाद कथा पढ़ें, फिर पूजा समाप्त करें। इस व्रत में माताएं सप्तमी तिथि को नहा खाए को सूर्यास्त से पहले खाना है।
और जल ग्रहण करके व्रत की शुरुआत करती हैं और अष्टमी तिथि को पूरे दिन निर्जला व्रत रहती हैं और अगले दिन व्रत का पारण करती हैं। मित्रों, अब Jivitputrika Vrat की पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में Jivitputrika Vrat कब है। तो आपको बता दें कि वर्ष 2025 में Jivitputrika Vrat 14 सितंबर दिन रविवार को रखा जाएगा। अष्टमी तिथि शुरू होगी 14 सितंबर 2025 को सुबह पाँच बजकर चार मिनट पर। अष्टमी तिथि समाप्त होगी 15 सितंबर 2025 को सुबह तीन बजकर छः मिनट पर।